नमस्कार, दोस्तो आप देख रहे हैं टेकनिकल लोक्यों और दोस्तो जैसे कि आपको पता है कि SIM Card खरीते समें आपको अपने आधार काड के डिटेल से नी होती है यानि की आपको अपनी बायमेटिक्स डिटेल देनी होती है लेकिन दोस्तो अब Supreme Court ने आधार काड के साथ कि जो लोग SIM card खरीदते समय अपनी आधार details दे चुके हैं उनका क्या होने वाला है क्या उनके number बंद कर दिये जाएंगे और दोस्तो यह आपने काफिस सुना भी होगा जिनके SIM card आधार card से link है उनके आधार card को SIM से unlink कर दिया जाएगा और उनको दूसरे document देने होंगे तो दोस्तो आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँगी अगर आप अपने SIM के साथ अपना आधार link करा चुके हैं तो क्या automatically आपका आधार card SIM से unlink कर दिया जाएगा और आगे SIM verification किस तरीके से होने वाली है और दोस्तो अगर आपने भी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज से चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तो बेल आइकन दमाना तो बिल्कुल न भूलें ताकि मेरी वीडियो पहुँचे आप तक सबसे पहले तो दोस्तो दूर संचार मंतराले और Unique Identification Authority of India UIDAI ने देश भरके 90 करोड मोबाइल कस्टमर जिनके SIM के साथ आधार कार्ड लिंक है उनको रहात देते हुए का है कि आधार के जरिये पहले जारी हुए सबी SIM पहले की तरह ही चलते रहेंगे संचार मंतराले और UIDAI ने कहा है कि सरवच नयायले ने अपने आधार पर दे गए फैसले में कहीं भी यह नहीं कहा है कि KYC के जरिये पहले जारी से अवैद हो जाएंगे बलकि अगर कोई व्यक्ति पहले दिये गए आधार KYC को बदलना चाहता है तो उसके लिए वैजाद है इसके बदले उसे अपने किसी और पहचान पत्र को वेरिफाई कराने के लिए देना होगा यह परमान पत्र, पैन कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, पास्पूट, पैंक पास्पूख आधी हो सकते हैं दूर संचार कंपनियों ने UIDAI को इस संबंद में अपनी योजना सोंप दिया उन्होंने काया है कि हम इस पर गोर कर रहे हैं कि क्या आप्शन बेटर हो सकता है पहले इस तरह की खबर आई थी कि तेलिकॉम कंपनियों को कस्टमर को दोबारस से वेरिफिकेशन करानी पढ़ सकती है ऐसे में document जमा कराने के बाद गराकों को verification होने में एक सफ़ता लग सकता है अभी तक 90 करोड लोगों के mobile sim आधार कार्ड के संथ verify हो चुके हैं टेलीकॉम कंपनियों ने नई KYC के लिए परस्ताव में एप आधारित registration कराने की बात कही है इसमें sim विकरेता कस्टमर की photo खीचेगा और कस्टमर को एक पर्मान पत्र और निवास पर्मान पत्र देना होगा और साथ में एक फारम बरना होगा नई सिस्टम के तहट कस्टमर का फारम और सभी document स्कैन किये जाएंगे जिसके बाद की फारम पर रिटेलर का नाम किस सरकल में यह परक्रिया हुई है समय और टेलिकॉम कंपनी का वाटर मार्क लगा दिया जाएगा ताकि कस्टमर को दुआरा दिये गए दस्तविच और फोटो को दुबारा से इस्तमाल ना किया जाए इसके बाद विकरेता आप के जरीए उपरक्ता का फारम टेलिकॉम आपरेटर के पास भेजेगा ताकि वेरिफिकेशन हो सके वेरिफिकेशन के बाद कस्टमर को दिया गया नमबर कॉल दुआरा सत्यापत यानिकी वेरिफाई किया जाएगा इसके साथ एक कस्टमर दुआरा दिये गए दूसरे नमबर पर एक 5 अंको का पिन भेज़ा जाएगा कस्टमर दुआरा या तो पिन के माद्यम से या फिर कॉल के माद्यम से वेरिफिकेशन कराएं जाने के बाद नमबर चालू हो जाएगा दोस्तों जिनके sim card के साथ पहले ही आधार card link हो चुके है उन्हें बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है उन्हें कोई problem नहीं आने वाली है लेकिन अगर वे खुद अपनी मर्जी से आधार को dealing कराना चाते हैं तो वे आधार को खुद से dealing करा सकते हैं और चलिए दोस्तों अम मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज से like करें comment करें शेयर करें और दोस्तों प्लीज सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शूब हो